Hello everyone, very good noon, welcome to agriculture adda247। Agriculture adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी स्टूडेंट्स का मैं हिना नथानी बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो बच्चों आज फिर से हमारी क्लास है animal husbandry, sorry plant pathology की, not animal husbandry. Very good afternoon Aarti, Shikha, very good afternoon मेरे बच्चों, welcome in the session बेटा। तो चलिए सारे बच्चे एक सेशन में जुड़ गए, एक बार जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके बता दो और क्लास को लाइक भी कर दो जल्दी, ताकि मुझे पता चल जाए कि मेरे बच्चे सेशन में आ चुके हैं, ठीक है। तो very good afternoon Vikas, Supriya, Anand, Jyoti, very good afternoon मेरे बच्चों, welcome in the session. So बेटा आज का जो हमारा बहुत ही ब्यूटीफुल सा सेशन है Plant Pathology का, उसको हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन इससे पहले फटाफट से एक बार यार आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दो ताकि आप ही की तरह जो बच्चे इस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं bihar bao के लिए, उन तक ये क्लास पहुंच चुके, पहुंच सके। और दूसरा परिवर्तन जिसके लिए आप लोग अभी तक वेट कर रहे थे उसका सेशन हो चुका है ओवर, तो जिन बच्चों ने नहीं देखा बेटा आप एक बार देख लीजिएगा। वैसे मैं बता देती हूँ कि मेरे पार्ट में क्या है, तो बेटा मेरे पार्ट में मैं आप लोगों को एनिमल हस्बेंड्री और Plant Pathology दोनों करवाऊंगी और दोनों आपको थ्योरी, थ्योरी और एमसीक्यूज दोनों में मिलेगा, ठीक है बेटा, और हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तो आपके लिए सबसे अच्छा और बेस्ट रहेगा। Very good afternoon Shadab, Shivani, Arjun, Tajvendra, RBD, अरे वाह, बिनरेश, Pramod, Anand, Darsh, very good afternoon मेरे बच्चों, welcome in the session. Prakhar, very good afternoon बेटा, welcome in the session. चलो मेरे सारे बच्चे आ चुके हैं सेशन में, चलिए तो शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की। और बेटा आप लोग इसके वीडियो के नीचे एक एप्लीकेशन लगा होगा adda247 का, उसको भी डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। हाँ जी, very good afternoon Palak, Sandhya, nature lover, अरे वाह, अमन, वेरी गुड आफ्टरनून बेटा। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपका वेट कर रहा है, फटाफट से इस पहले क्वेश्चन का आंसर कीजिए, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। Tip over disease cause by which pathogen? Tip over disease, एक टिप ओवर मतलब जिसमें ऊपर का जो टिप है वो टूट जाता है, आ, वो नीचे गिर जाता है। तो ये एक ऐसी बीमारी है, ये बीमारी आ, कौन सा पैथ-, कौन से कारक के कारण होती है या कौन से पैथोजन के कारण होती है? मैम जी बुक्स कैसे मिलेंगी? बुक्स बेटा मैंने एक सेशन लिया था उसमें बताया, बताया था, अदरवाइज मैं इस सेशन के एंडिंग में भी आपको बता दूंगी कि कैसे आपको बुक लेनी है। अभी फिलहाल हम लोग इसको पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो टिप ओवर डिजीज, एक डिजीज है टिप ओवर, वो बेटा किसके कारण होती है ये आपको बताना है। बताओ बेटा। Very good afternoon, very good afternoon. चलो बताओ बेटा राइट आंसर क्या होगा? कुछ बच्चे कह रहे हैं option number C correct answer होगा और कुछ बच्चे बी भी आंसर कर रहे हैं। अर्जुन, प्रियंका, सचिन, दर्श, विश्व, विश्वात्मा, विश्वमित्रा, सॉरी विश्वात्मा बोल रही हूँ, Vishwamitra. Okay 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 okay, so maximum students are saying B is right answer. कुछ बच्चे सी भी आंसर करें, आरबीडी इन्होंने सी आंसर किया, आनंद ज्योति का भी आंसर सी आया। ओके, तो मेरे जो बच्चे बी आंसर करें उनका आंसर है बिल्कुल गलत, और मेरे जो बच्चे आंसर करें ऑप्शन नंबर सी उनका आंसर है बिल्कुल सही, इरविनिया। ठीक है बेटा, तो ये एक टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और ये मतलब जीवाणु जनित रोग है। ये जो टिप ओवर है बेटा, ये एक जीवाणु जनित रोग है जिसमें पौधे का ऊपरी भाग, जिसमें पौधे का ऊपरी भाग जो है टूट करके नीचे गिर जाता है। अभी मैं पिक में दिखाऊंगी कैसे गिरता है। अच्छा, ये कौन सी फसल में होता है बेटा? तो ये होता है केले में। किसमें देखने को मिलता है? केले में। ठीक है, तो बेटा ये बनाना में होता है। ये एक टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, बी से बैक्टीरिया, बी से बनाना, तो बनाना में ये रोग होता है, डिजीज होता है, केले का ये बीमारी होता है। और ये बीमारी कैसी होती है बेटा? बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, यानी कि जीवाणु जनित रोग ये होता है। समझ गए बेटा? अच्छा, इसका एक पिक भी देख लो फटाफट से। पिक इसका यहीं पर है, ये देखो इसका पिक, अरे इसका पिक आई थिंक उसमें एनिमेशन है, चलो ये रहा इसका पिक। तो ये देखो बेटा, ये टॉप वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो भाग होता है ऊपर का, ये खराब हो जाता है, इसमें ब्राउनिंग हो जाती है और ये खराब होकर के सड़ जाता है और उसके बाद ये भाग जो है नीचे गिर जाता है। तो ये टॉप वाला भाग खराब हो जाता है, इसलिए इसको क्या बोला जाता है? टिप ओवर। टिप ओवर मतलब टॉप, मतलब ऊपरी भाग जो है वो टूट करके नीचे गिर जाएगा। ठीक है जी, ओके। चलिए, very good afternoon Sonali. Okay, तो बेटा पता चल गया कौन सी फसल में होता है, यानी कि कौन सी क्रॉप में होगा, तो केले में होता है बेटा। ठीक है, और इसका पैथोजन कौन है? मोड ऑफ इन्फेक्शन है बैक्टीरियल, यानी कि जीवाणु जनित रोग है। और कौन सा जीवाणु इस बीमारी को करता है? तो बेटा जेंथोमोनास करेगा। कौन करेगा मेरे बच्चे? जेंथोमोनास करेगा। समझ गए बेटा? ठीक है, चलो आगे चले। अब सारी बातें समझ में आ गई। चलिए अब चलते हैं आगे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, which one of the following pathogen responsible to cause canker of tomato. तो बेटा यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि टमाटर में कैंकर या नासूर भी इसको बोल सकते हैं, तो ये जो कैंकर नाम का जो रोग होता है टमाटर में, ठीक है, ये जैसे नींबू में आप लोग कैंकर पढ़ते हो, ऐसे ही टमाटर। कल एक बच्चा मुझसे पूछ रहा था एक्चुअली कि मैम क्या कैंकर सिर्फ नींबू में ही होता है, इसलिए आज मैं ये क्वेश्चन लेके आई हूँ। ठीक है, ब्रिंजल में भी ऐसा होता है। हाँ जी, तो बेटा ये आपसे पूछ रहा है कि कैंकर रोग जो टमाटर में होता है वो किसके कारण होता है? क्लेवीबैक्टर, शूडोमोनास, जेंथोमोनास या फिर स्केलेरोशिया। बताइए बेटा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? आरबीडी कह रहे हैं जेंथोमोनास होगा। ओके, आस्था का आंसर आया है option number C. Atulya, Shivani, Supriya, Sachin और कौन कौन है भाई, चंदन, शिखा, ओके ओके ओके, तो मेरे ज्यादातर बच्चे कह रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, लेकिन कुछ बच्चे मेरे कह रहे हैं ऑप्शन नंबर डी भी करेक्ट। कौन है भाई ये? ये नलायक बिनरेश है जो डी आंसर कर रहा है, ठीक है। चलो ओके, ज्यादातर बच्चे सी आंसर कर रहे हैं। ओके, तो बिल्कुल गलत है बेटा, ये करेगा क्लेवीबैक्टर, ठीक है, ये करेगा क्लेवीबैक्टर। तो जेंथोमोनास कैंकर करता है बेटा किसमें? लेमन में, यानी कि नींबू में, सिट्रस में। सिट्रस में कैंकर का जो इन्फेक्शन होता है बेटा, वो इन्फेक्शन कौन करेगा? नींबू में इस रोग को करता है डेफिनेटली जेंथोमोनास। कौन करेगा बेटा? जेंथोमोनास करेगा। लेकिन नलायकों क्या सब में जेंथोमोनास करेगा? नहीं, टमाटर में इसको करता है बेटा कौन? क्लेवीबैक्टर। कौन करेगा बेटा? क्लेवीबैक्टर करेगा। अब यहाँ से क्वेश्चंस देखो कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो टमाटर में जो कैंकर का रोग है कौन करेगा? सबसे पहली चीज इसको क्लेवीबैक्टर करता है। और क्लेवीबैक्टर क्या है? तो ये एक जीवाणु होता है। क्या होता है बेटा? ये एक जीवाणु होता है या फिर ये एक प्रकार का बैक्टीरिया होता है, यानी कि एक प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। तो मोड ऑफ इन्फेक्शन हो गया बेटा बैक्टीरियल और पैथोजन हो गया क्लेवीबैक्टर। समझ गए? तो ये रोग किसके द्वारा हो रहा है? ये रोग हो रहा है बेटा क्लेवीबैक्टर जीवाणु के द्वारा, ठीक है। मैम एमएससी एम एस स्वामीनाथन का भारत, हाँ बेटा आ, हाँ डेफिनेटली डेफिनेटली ये शायद एक्चुअली संदीप सर होते तो संदीप सर ही इस सेशन को करते, वो एग्रोनॉमी पढ़ाते हैं, बट कोई ना कोई सेशन को डेफिनेटली कवर करेगा, ठीक है बेटा। ओके चलो न्यू क्वेश्चन था, चलो ठीक है, इस न्यू क्वेश्चन को नोट कर लो, ठीक है। चलो ओके, डेली न्यू क्वेश्चन ही आपको मिलेंगे। अब ये देखो बेटा, ये कैंकर रोग कुछ इस प्रकार से होता है, इस तरीके से ये इन्फेक्शन होता है, ठीक है। दोनों चीजें याद कर लो, नींबू में जेंथोमोनास करेगा लेकिन सब में जेंथोमोनास नहीं करेगा, क्लेवीबैक्टर करता है किसमें? टमाटर में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इस प्रकार से ये रोग होता है बेटा। इसके आप टमाटर में देख रहे हो, ये इस तरीके के आपको धब्बे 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 दिखाई देते हैं टमाटर में जब भी, तो इस प्रकार के धब्बे को देख के समझ जाना कि ये कैसा रोग है बेटा, ये कैंकर रोग है जो टमाटर में होता है। और अब आप लोग इसको देखते ही समझ जाओगे कि मैम ने बताया है कि इसको करता कौन है, इसको करता है क्लेवीबैक्टर, और क्लेवीबैक्टर भी हमारा जीवाणु है, है ना बेटा, ठीक है। ओके, वेरी गुड आफ्टरनून बेटा, वेरी गुड आफ्टरनून। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला है बेटा, appearance of water soaked circular are regular in necrotic spots on the leaves specially. आपसे कह रहा है कि पानी से पानी से भरे हुए आपको कभी-कभी गोलाकार दिखने वाले कुछ पत्तियों के ऊपर एक परिगलित धब्बे दिखाई देते हैं, यानी परिगलित धब्बे पत्तियों के ऊपर कुछ दिखाई देते हैं जिनमें पानी भरा हुआ होता है अंदर से, तो ऐसा किसके कारण देखने को मिलता है? जेंथोमोनास कंपेस्ट्रिस, इरविनिया, राल्स्टोनिया या फिर पक्सीनिया। तो क्या होगा बेटा यहाँ पर सही उत्तर बताइए। आपसे पूछ रहा है कि वाटर सॉक्ड सर्कुलर रीजन, पानी से भरा हुआ अंदर से होगा और नेक्रोटिक स्पॉट्स होंगे, ठीक है। नेक्रोटिक यानी कि टिश्यूज का डिग्रेडेशन होगा तो आपको नेक्रोटिक स्पॉट्स वहां पर दिखाई देंगे, ठीक है बेटा बताइए। तो ज्यादातर बच्चे कह रहे हैं ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, पक्का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा? बताओ बेटा, नेक्रोटिक स्पॉट्स आपको दिखाई देंगे यहाँ पर, पक्का? ओके, ए और सी। तो चलो ये क्वेश्चन है आपका होमवर्क का, ठीक है, ये क्वेश्चन है होमवर्क का। ओके चलो, कल मैंने क्या होमवर्क दिया था उसका आंसर बताओ एक बार फटाफट से पहले मुझे। कल मैंने आपको होमवर्क क्या दिया था उसका आंसर बताओ मुझे जल्दी से। कल मैंने आप लोगों को कुछ होमवर्क में दिया था, क्या दिया था बताओ मुझे, किसी को याद है? किसी को याद है कल मैंने होमवर्क में क्या दिया था? सब भूल गए हैं? सारे बच्चे भूल गए? मैम आज पेड क्लास होगा क्या? हाँ बेटा आज पेड क्लास होगा, अभी इस क्लास के जस्ट बाद होगा तीन बजे, ठीक है, क्योंकि आपका क्लास शेड्यूल हुआ था, मैंने बताया था ना। सारे भूल गए, चलो याद करके मुझे बताना, ठीक है। इसके बाद के मैंने होमवर्क में क्या दिया था तुम लोग भूल जाते हो यार तुम लोग। तो ये रोग होता है बेटा, ठीक है, इस प्रकार के धब्बे होते हैं ये। इसमें क्या होता है, पहले के जो आपके पत्ते हैं उनमें कुछ नेक्रोसिस हो जाती है। नेक्रोसिस यानी कि इस प्रकार से छोटे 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 जो ये इस प्रकार से धब्बे धब्बे से आपको पत्तियों के ऊपर दिखाई देते हैं और इनके अंदर पानी लबालब भरा हुआ होता है, ठीक है। तो ये रोग होता है। इज इफेक्टिव टू कंट्रोल, तो बेटा पाउडरी मिड्यू के लिए होगा, ठीक है, sulphur fungicide. Very good very good. Priyanka को याद है, सुप्रिया को भी याद है, शाबाश, मेरे कुछ बच्चों को याद है, वेरी गुड बेटा। हमने नहीं किया, सॉरी, चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलो आगे चलते हैं बेटा। तो यहाँ पर आपसे अगला क्वेश्चन है, plant disease in which the pathogen is seen as the growth on over the surface of host very different fungi. तो ये आपसे पूछ रहा है कि एक पौधे की बीमारी जिसमें रोगजनक को बहुत ही अलग आ, कवक के कारण मेजबान की सतह के ऊपर वृद्धि के रूप में देखा जा सकता है। मतलब बोलने का मतलब ये, सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं आपको बताऊं तो ये आपसे कह रहा है कि पत्ती के ऊपर आपको या होस्ट की सरफेस पे, यानी कि मेजबान होस्ट की सरफेस पे, होस्ट की सतह पर आपको बहुत सारी ग्रोथ दिखाई देती है, बहुत सारी ग्रोथ दिखाई देती है, लेकिन कौन सी बीमारी में दिखाई देती है? मोटल, नेक्रोसिस या फिर मिड्यू या फिर रॉटिंग। और ये कवक होगा, ये जो ग्रोथ होगी ये कवक की होगी, ठीक है। स्टोरेज पेस्ट एंड डिजीजेस पर एक लाइव मॉक करा दो मैम इफ पॉसिबल. यार पॉसिबल होगा तो डेफिनेटली करेंगे, ठीक है। वैसे स्टोरेज पेस्ट वाला पोर्शन मेरा नहीं है, मेरा ओनली डिजीजेस वाला है, ठीक है, डेफिनेटली मैं करवाऊंगी अपने पार्ट में। मैम पेड क्लास में आपका लेक्चर कब स्टार्ट होगा? बेटा आप कौन से बैच में हो पेड क्लास में, पहले मुझे ये बता दो, ठीक है। सो सी ज्यादातर बच्चे आंसर करें, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, बिल्कुल सही, मिड्यू करेक्ट होगा, है ना, मिड्यू करेक्ट होगा। फफूंद रोग जो बच्चे कह रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है, क्योंकि फफूंद रोग जो है बेटा वो कवक के कारण होता है, ये बात बिल्कुल सही है। फफूंद रोग कवक के कारण होता है और कवक की जो ग्रोथ होती है वो हमें ऊपर से पूरी दिखाई देती है, पूरी पत्तियों पर यानी कि होस्ट की पूरी सरफेस पर आपको दिखाई देती है। तो इस फफूंद रोग को ही हम क्या कहते हैं बेटा, इस फफूंद रोग को ही हम कहते हैं फंगल इन्फेक्शन, ठीक है, कवक के द्वारा होने वाला रोग, ठीक है। मैम हिस्ट्री की क्लास कब होती है? यार ये तो मुझे नहीं पता, और हिंदी वाली मैम के लिए तुम लोग पूछ रहे थे, मैं बताना ही भूल गई, अभी बताती हूँ। हिंदी वाली मैम की अभी ऑक्यूपेंसी थोड़ा सा ज़्यादा है बेटा, तो इसलिए अभी उनकी क्लास नहीं हो पा रही है, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं बेटा। तो ये है आपका पाउडरी मिड्यू का रोग। अब इसमें देखो पूरा कवक दिखाई दे रहा है तुम लोगों को, ये ऊपर से पूरा कवक दिखाई दे रहा है, ये पत्ती की सतह पर ये पूरा जो आपको कवक दिखाई दे रहा है बेटा, तो इसे ही कहा जाता है फफूंद रोग। क्या कहा जाता है बेटा? फफूंद रोग इसे कहा जाता है। ठीक है बेटा, ये मिडियो का इन्फेक्शन है। देख लिया तो कैसे आपको ग्रोथ इस पूरी सतह पर आपको दिखाई दे रहा है। ये क्या है? ये फंगस है, समझ गए बेटा? ठीक है, चलिए अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। Hill bunt stinking bunt is infection of wheat cause by Tilletia is which type of infection? Tilletia indica, sorry Tilletia indica. तो ये बेटा किस प्रकार का इन्फेक्शन है? ये कह रहा है कि हिल बंट या स्टिंकिंग बंट, ये एक प्रकार का रोग है, ठीक है। स्टिंकिंग बंट यानी कि बदबूदार बंट होता है, और इसमें क्या होता है बेटा कि गेहूं में संक्रमण होता है। तो ये किस प्रकार का रोग है ये आपको बताना है। तो इसमें आपसे पूछ रहा है कि इंटरनली सीड बॉर्न है, एक्सटर्नली सीड बॉर्न है, एयर बॉर्न है या वाटर बॉर्न है, यानी कि बीज जनित है, <clears throat> बाहरिक बीज जनित है, वायु जनित है या फिर जल जनित है। बताइए बेटा सही उत्तर क्या होगा, जल्दी बताओ सही उत्तर क्या होगा, बताओ बताओ बताओ। सी, ज्यादातर बच्चे सी आंसर करें। ओके ओके ओके, हम्म, एयरबॉर्न, अच्छा एयर से होगा। Okay, stinking bunt, airborne, airborne. Ma'am आज पेड क्लास में आपके लेक्चर कब स्टार्ट होंगे ए फोर बैच में? अच्छा ए फोर बैच में कब स्टार्ट होंगे यार? ए फोर बैच में आई थिंक शायद बैच के स्टार्टिंग से ही स्टार्ट हो जाएंगे, जब आपका बैच स्टार्ट होगा ना तो उस टाइम पे स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। चलो ठीक है ठीक है ठीक है, चलो ये क्वेश्चन भी मैं आपको होमवर्क में दे रही हूँ, ठीक है। आज आपको होमवर्क में दो क्वेश्चंस में दे रही हूँ, इसके सिम्टम्स मैं दिखा दूंगी, लेकिन आज मैं आपको होमवर्क में दो क्वेश्चंस दे रही हूँ, ठीक है बेटा। ओके चलो, आज मैं सोच के आई थी ना दो क्वेश्चन दूंगी, हमेशा एक ही क्वेश्चन मिलता है आप लोगों के लिए, इजी होता है वो, ठीक है। तो ये रोग होता है बेटा <clears throat> इस तरीके से, इसमें सारे बीज जो है खराब हो जाते हैं। तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि बीज जनित रोग है, लेकिन आंतरिक बीज जनित रोग है या फिर बाह्य बीज जनित रोग है, ये आप लोग मुझे कल की क्लास में, कल नहीं, कल तो संडे है, कल की क्लास होगी नहीं, मंडे को बताओगे, ठीक है। चलो संडे को तो तुम लोग आराम से इंजॉय करते हो, है ना। चलो हाँ जी, किशन कन्हैया प्रसाद, खुश रहिए बेटा, खुश रहिए। बैच तो स्टार्टेड है ऑलरेडी, ओके एफओ का बैच स्टार्टेड है, तो बेटा आप स्टडी प्लान देख सकते हो एक बार, ठीक है, क्योंकि अब जो नया बैच आने वाला है उसमें मेरी क्लास है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं बेटा। अगला है फ्रिकल स्पॉट या black spot disease in dash crop by the dash pathogen. आपसे पूछ रहा है कि रोगजनक कारक जो है ब्लैक स्पॉट का, ठीक है, काला धब्बा जो रोग है वो कौन सी फसल में होता है और उसका कारक क्या है। फाइलोस्टिंक्टा होगा बनाना में यानी कि केले में, बंची टॉप होगा केले में, कोलेक्टोट्राइकम करेगा मैंगो में यानी कि आम में, या फिर टेफरीना करेगा ग्रेप्स में। तो अब आपको ये बताना है कि कारक क्या है और कारक के साथ साथ इस रोग को, ये रोग किस फसल में होता है ये बताओ। इंटरनली सीड बॉर्न, अच्छा चलो कोई बात नहीं, आराम से पढ़ के मुझे बताना फिर, ठीक है। दो क्वेश्चन दिए मैंने होमवर्क में, मुझे पढ़ के बताना फिर आराम से। चलो कुछ बच्चे कह रहे हैं एक्सटर्नली सीड बॉर्न, चलो कोई नहीं, वो क्वेश्चन भूल जाओ, बाद में याद करना कि हमें होमवर्क में मैम ने क्वेश्चन दिया, तब उसको जरूर करना, अभी फिलहाल भूल जाओ, ठीक है। अभी इसका आंसर बताओ मुझे, क्या होगा बेटा, ब्लैक स्पॉट या फ्रिकल स्पॉट? ये काले रंग के जो धब्बे होते हैं एक बीमारी में होते हैं, और ये किस कारण होते हैं और कौन सी फसल में होता है, फ्रिकल स्पॉट या ब्लैक स्पॉट? सी ज्यादातर बच्चे कह रहे हैं कोलेक्टोट्राइकम। अच्छा जी ओके, तो बेटा यहाँ पर फ्रिकल स्पॉट भी इसने दे रखा है, फ्रिकल स्पॉट भी दे रखा है। ब्लैक स्पॉट डेफिनेटली कोलेक्टोट्राइकम में होता है, लेकिन इसने फ्रिकल स्पॉट भी लिखा है, तो फ्रिकल स्पॉट मोस्टली यूज होता है बेटा। तो ये जो रोग है ये फाइलोस्टिंक्टा करता है, फाइलोस्टिंक्टा करता है, और फाइलोस्टिंक्टा इसको केले में करता है। तो बेटा ये केले का रोग है, फ्रिकल स्पॉट जो है ये केले में होने वाला रोग है, और इसको करता है बेटा फाइलोस्टिंक्टा। कौन करता है बेटा? फाइलोस्टिंक्टा करेगा, ध्यान रखो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Very good afternoon Bhanu Pratap ji, welcome in the session बेटा। तो फाइलोस्टिंक्टा करेगा और बनाना में करेगा, ठीक है। चलो फ्रिकल स्पॉट बोला उसने, ठीक है। तो इस प्रकार के धब्बे धब्बे जो आप केले में देखते हो, ऐसे धब्बे देखे हैं केले में? डेफिनेटली सबने देखे होंगे, सबने देखे हैं ऐसे धब्बे केले में, पक्का देखे होंगे। तो ये जो धब्बे आप जब भी देखो ना तब समझ जाना कौन सा इन्फेक्शन है बेटा, ये फ्रिकल स्पॉट का इन्फेक्शन है या फिर ब्लैक स्पॉट का इन्फेक्शन है, यही तब समझ जाना। हिना मैम ने करवाया था पैथोलॉजी की क्लास में, ये तो फ्रिकल स्पॉट का इन्फेक्शन है और इसको करता कौन है, फाइलोस्टिंक्टा करता है। मैम मेरा गलत हो गया, महिमा कह रही है कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, अब आप गलत नहीं करोगे, ठीक है। क्लास में एक बार गलत हो गया ना, अब उसके बाद गलत नहीं करोगे, है ना। चलो उसके बाद गलत करना गलत बात है, है ना। चलो ओके ठीक है, तो अब समझ जाना इस इन्फेक्शन को देखते ही हमेशा, ओके। चलो बेटा अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब अगला क्वेश्चन है मेरे बच्चों, ब्राउन लीफ हॉपर ने डैश में संक्रमण फैलाया। भाई कौन सी, कौन सा ऐसा विषाणु जनित रोग है जिसका संक्रमण ब्राउन लीफ हॉपर ने फैलाया, ये बताओ बेटा। राइस ग्रासी स्टंट वायरस होगा, चावल का बौना वायरस होगा, यानी कि ड्वार्फ, राइस का ड्वार्फ डिजीज जो होता है, ठीक है। घाव, ये जो <clears throat> वुंड ट्यूमर बोलते हैं इसको, वुंड ट्यूमर वायरस या बीट कर्ली टॉप वायरस, कौन सा होगा बेटा? तो बीट कर्ली टॉप वायरस होगा, वुंड यानी कि घाव कर देता है ये, तो वुंड ट्यूमर वायरस होगा, राइस ड्वार्फ होगा या ग्रासी स्टंट होगा। तो इनमें से ऐसा कौन सा है जो ब्राउन लीफ हॉपर से फैलता है, जल्दी बताओ बेटा। ऐसे प्रश्न बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं तो ध्यान से देख के बताओ। ऐसे ये जो रोग है बेसिकली इन रोगों में से कौन सा रोग ब्राउन लीफ हॉपर फैलाता है? राइस ग्रासी इंटर, धरानी ने आंसर दिया है ऑप्शन ओके ठीक है। आ, बाकी संध्या ने भी आंसर दिया है ए, और कौन कौन, शुभम कह रहे हैं बी होगा, तेज तेजवेंद्र कह रहे हैं ए होगा, अतुल्या, रॉकी, प्रभात, अच्छा उमेश कह रहे हैं ए और बी दोनों, नालायक हो तुम। ए और बी कहाँ तुम्हारे पास ऑप्शन है भैया? ए और बी बोथ, उमेश नालायक हो तुम उमेश, ए और बी बिल्कुल आंसर नहीं करोगे। चंद्र ज्योति वेरी गुड आफ्टरनून बेटा, welcome in the session. Okay तो ज्यादातर बच्चे बी आंसर करें, कुछ बच्चे ए भी आंसर करें। ओके तो बेटा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि राइस ग्रासी स्टंट वायरस। कौन सा हो जाएगा बेटा? राइस ग्रासी स्टंट वायरस, ठीक है। तो चावल का स्टंट वायरस वाला रोग है, ठीक है। तो ये वाला जो रोग होता है बेटा, इसमें चावल के पौधे की ग्रोथ रुक जाती है, यानी कि चावल का जो पौधा है वो बढ़ता नहीं है, ठीक है, तो उसकी वृद्धि नहीं होती है और ये विषाणु जनित रोग है जिसको फैलाने का काम कौन करता है बेटा, ब्राउन लीफ हॉपर करता है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बीज जनित नहीं है, रोग नहीं है बताइए। मूंगफली का प्रारंभिक धब्बा रोग, गेहूं का, गेहूं का कंडुआ रोग, गेहूं का कंडुआ रोग, इसको स्मट या कंडुआ हम बोल सकते हैं, कंडुआ रोग, ठीक है, कंडुआ रोग, या फिर ब्लास्ट ऑफ राइस, चावल का विस्फोट, इसको आप ब्लास्ट ऑफ राइस हिंदी में बोल सकते हो, ठीक है, blast of rice, blast of rice, ठीक है, और इनमें से कोई नहीं। कौन सा ऐसा रोग होगा जो बीज जनित रोग नहीं है बेटा बताइए, जो बीजों के द्वारा नहीं हो सकता है, बताइए बेटा, फटाफट बताओ, चलो बताओ बेटा। आ, ओके ओके ओके, आ, कुछ बच्चे बी आंसर करें, ज्यादातर बच्चे ऑप्शन नंबर बी आंसर करें। ब्लास्ट, ब्लासी या ब्लास्ट होगा। मैक्सिमम बच्चे आंसर करें option number B, option number B, okay okay okay, ज्यादातर बच्चे बी आंसर कर रहे हैं, ठीक है, ओके डन। तो बेटा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बेटा आप मेरी कम्युनिटी पर मैसेज कर सकते हो चंद्र ज्योति, आपको ऐप पर मेरी कम्युनिटी मिल जाएगी, तो कम्युनिटी पे यू कैन कंटैक्ट मी, ठीक है। बाकी और भी बहुत सारे तरीके हैं, टेलीग्राम कर लो, इंस्टाग्राम कर लो, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। चलो okay, so blast airborne disease, okay, तो बेटा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा डेफिनेटली ब्लास्ट नहीं होगा, मूंगफली का काला धब्बा, आप समझ गए इसको। तो लीफ स्पॉट डिजीज जो है बेटा वो बीज से नहीं होगी ना यार। यहाँ पर एक बात समझो मेरी, लीफ स्पॉट डिजीज जो पत्ती में धब्बा रोग है, ठीक है, ये ये बीज से तो नहीं फैलेगा, ये पत्ती का रोग है, ठीक है, ये पत्ती का रोग है और ये बीज से नहीं फैलेगा। तो जितने भी बच्चे आंसर करें ऑप्शन नंबर बी उनका आंसर गलत है, जितने बच्चे ऑप्शन नंबर सी आंसर करें उनका आंसर सही है। इस टाइम पे बिनरेश का आरबीडी का आंसर सही है, ब्लास्ट ऑफ राइस नहीं बेटा, वो फंगल इन्फेक्शन है तो वो स्प्रेड हो सकता है, ठीक है, वो स्प्रेड हो सकता है, लेकिन इसमें जो नहीं होगा वो होगा लीफ स्पॉट, क्योंकि लीफ स्पॉट के होने के चांसेस ही नहीं, वो तो लीफ पर होता है, वो लीफ पर होता है तो वो लीफ में होने वाला इन्फेक्शन है, ठीक है बेटा, ओके डन, समझ गए। चलो आ, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा रोगजनक आलू और टमाटर में अर्ली ब्लाइट का संक्रमण करता है, यानी कि अर्ली ब्लाइट यानी कि अगेती रोग, अगेती रोग, ठीक है, अगेती रोग को इनमें से कौन करेगा बताओ। Which one of the following pathogen cause early blight infection in potato and tomato. तो आलू और टमाटर में अर्ली ब्लाइट का रोग कौन करेगा, यानी कि अगेती रोग कौन करेगा। अगेती पछेती पढ़ते हो ना तुम लोग, पछेती तो मैंने तुम लोग को करवाया है। अब मुझे ये बताओ कि अगेती रोग को कौन करेगा, फटाफट बताओ इसका कारक क्या है। कैन नॉट स्प्रेड बाय, देखो बेटा फंगल इन्फेक्शन है तो उसमें थोड़ा बहुत चांसेस हम कह सकते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर ना, देखो एक चीज बताती हूँ, परवेश कह रहे, परवेश कुमार कि मैम नहीं होगा। हाँ बेटा हर हर चीज में नहीं होता, ठीक है, जैसे लूज स्मट है तो वो प्रॉपरली सीड बॉर्न है, लेकिन क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन अच्छे से पढ़ो। देखो इस टाइप के जो क्वेश्चन है may be ask your examination, कई बार एग्जाम में कुछ इस तरीके के क्वेश्चन पूछ लेता है, तो इसमें जो सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी है वो लेके चलनी है आपको, वो फंगल इन्फेक्शन है। फंगल इन्फेक्शन इस तरीके से अगर सीड में आ गया कभी कभी तो स्प्रेड हो जाते हैं, ठीक है, लेकिन लीफ स्पॉट इन्फेक्शन के इस तरीके से फैलने के चांसेस हैं बिल्कुल भी नहीं। तो जिसमें जीरो परसेंट चांसेस है उसको आप सबसे पहले आंसर कलेक्ट करोगे, ठीक है। तो ये भी एक आंसर करने की ट्रिक होती है बेटा, ठीक है। तो ये चीज भी, इस चीज पर भी आपको ध्यान देना है, ठीक है। हाँ जी, एग्री मोटिवेटेड, राम राम बेटा। ओके चलो, बी ज्यादातर बच्चे आंसर कर रहे हैं, तो बेटा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑल्टरनेरिया सोलेनाई, ठीक है। बी वाले बच्चे गलत हैं, ऑल्टरनेरिया होगा बेटा। टमाटर और आलू में जो ऑल्टरनेरिया, ऑल्टरनेरिया ऑल्टरनाटा है, एक्चुअली ऑल्टरनेरिया ऑल्टरनाटा है, तो वो इन्फेक्शन करेगा यहाँ पर। ये ऑल्टरनेरिया सोलेनाई जो है ये यहाँ पर इन्फेक्शन करेगा, कौन सा? आ, ये इन्फेक्शन करेगा अर्ली ब्लाइट का, और लेट ब्लाइट का करेगा फाइटोफथोरा इन्फेस्टांस, ठीक है बेटा। फाइटोफथोरा इन्फेस्टांस ये क्या करेगा बेटा, ये लेट ब्लाइट को करेगा, और ऑल्टरनेरिया क्या करता है, हमेशा अर्ली ब्लाइट के इन्फेक्शन को करता है, ठीक है। तो अर्ली ब्लाइट का जो इन्फेक्शन है बेटा वो बहुत ज्यादा सीवियर होता है, ठीक है। और ये रोग जो है बेटा ये जैसे लेट ब्लाइट का इन्फेक्शन हम देखते हैं कि वो व्यापक रूप से फैलता है, तो अर्ली ब्लाइट का इन्फेक्शन भी इस तरीके से फैल सकता है, ठीक है बेटा। ओके चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ये इसका सिम्टम है, आप यहाँ पर देख सकते हो अर्ली ब्लाइट, ठीक है। तो ये अर्ली ब्लाइट का रोग है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं बेटा, अगला क्वेश्चन है, आ, एक मिनट यार कहाँ गया अगला क्वेश्चन। चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये अगला क्वेश्चन है powdery mildew in citrus cause by. अब सिट्रस में पाउडरी मिल्ड्यू बताओ बेटा, क्या राइट आंसर है, बताओ बेटा, बताओ बेटा क्या होगा यहाँ पर right answer. Late blight Phytophthora infestans, हाँ बेटा पछेती का आना, पछेती का ए, हाँ पछेती का फाइटोफथोरा होगा और अगेती का हो जाएगा ऑल्टरनेरिया, ठीक है, ध्यान रखो। चलो बताओ बेटा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, पाउडरी मिड्यू जो है सिट्रस में कौन करेगा, यानी कि नींबू में पाउडरी मिड्यू का रोग कौन सा करेगा। आज मैंने दोनों क्वेश्चंस आपको एक ही सेशन में दिए हैं, अगर किसी को समझ में आया होगा मैंने ऐसा क्यों बोला है तो ओइडियम, ज्यादातर बच्चे ए आंसर कर रहे हैं, ओइडियम, ओइडियम वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। जितने बच्चे ओइडियम आंसर करें उनका आंसर बिल्कुल सही है, ओइडियम टिंक्टोरियम, ठीक है, ओइडियम टिंक्टोरियम बिल्कुल सही। तो आज मैंने सबसे पहले आपको टमाटो का कैंकर दिया था, टमाटो का कैंकर क्लावीबैक्टर करता है जो सिट्रस का इंपॉर्टेंट इन्फेक्शन है, और मिडियो जो है सिट्रस का माइनर इन्फेक्शन होता है, बहुत ज्यादा मेजर नहीं होता, लेकिन उसको करता है ओइडियम टिंटोरियम। ओइडियम मेंजीफेरी जो है बेटा मैंगो में मिडियो का इन्फेक्शन करता है, ठीक है। चलो शाबाश, बिल्कुल सही आंसर दिया आप लोगों ने। तो ये सिट्रस में क्या, सिट्रस में पाउडरी मिडियो कुछ इस तरीके से होता है बेटा। तो ये पूरे के पूरे मतलब मिडियो का इन्फेक्शन अगर आप देखोगे तो पूरा का पूरा इस तरीके से ग्रोथ आपको ऊपर से दिखाई देती है, अपर सरफेस ऑफ लीफ, बिल्कुल सही बेटा, ठीक है। इस तरीके से आपको यहाँ पर इन्फेक्शन दिखाई देता है। ओके तो चलिए ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। I hope आप सभी को अच्छे लगे होंगे। आज सैटरडे है तो क्लास थोड़ा सा जल्दी हो गई, ठीक है, अब आप लोग भी जाकर के रेस्ट कर सकते हो। वेरी गुड आफ्टरनून बेटा। तो एट द एंड बेटा अगर आपको हमारी क्लासेस अच्छी लगती हैं तो आप इन बैचेस में इनरोल कर सकते हो। ये bihar bao का बैच है, और ये एग्रीकल्चर महापैक है। तो अगर आप लोग मल्टीपल एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो बेटा, यानी कि बहुत सारे एग्जाम को टारगेट कर रहे हो, तो आप एग्रीकल्चर महापैक में इनरोल कर सकते हो। और अगर आप लोग सिर्फ bihar BAO को टारगेट कर रहे हो, bihar BAO अगर आपको निकालना है तो आप सिर्फ इस वाले बैच में इनरोल कर सकते हो, ठीक है बेटा। और इनरोल करने के लिए किसी भी बैच में आप इस कूपन कोड को अप्लाई कर सकते हो वाई चार सौ सैंतालीस ए, क्योंकि इस कूपन कोड पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, जिससे कि आप किसी भी बैच में इनरोल कर सकते हो, चाहे वो आईबी, चाहे वो किसी का भी इन्फेक्शन हो। मैम बक आई रॉट डिजीज, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है इसने। बक आई रॉट डिजीज किससे होता है बेटा? एक टाइप का डिसऑर्डर है। और बक आई रॉट डिजीज कौन कॉज करेगा ये कल आप मुझे बताओगे, नहीं बताओगे तो फिर मैं बताऊंगी, ठीक है। बक आई रॉट डिजीज, ओके, नहीं तो ये कल की क्लास का क्वेश्चन मैं लेके आऊंगी, ओके। बक आई रॉट डिजीज ये एक बार आईबीपीएस में पूछा भी गया है ये क्वेश्चन कि buckeye rot disease of tomato किससे होता है ये इन्फेक्शन, आईबीपीएस ने भी पूछा है, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है इसने, ठीक है। चलो ओके। <clears throat> तो बेटा एट द एंड आप इन बैचेस में कैसे इनरोल कर सकते हो, एक बार पहले मैं आपको ये बता देती हूँ। मैम बुक्स कैसे मिलेंगी बता रही हूँ बेटा, अभी बता रही हूँ, ठीक है। तो बेटा आपको क्या करना है, किसी भी बैच में अगर आपको इनरोल करना है तो किसी भी बैच में इनरोल करने के लिए आपको डायरेक्टली जाना है गूगल पे, ठीक है। गूगल पे आप जाओगे, गूगल पे जाने के बाद आपको adda247 टाइप करना है। ये रहा adda247, ठीक है, आपने टाइप करना है, सर्च करोगे। जब आप सर्च करोगे बेटा तो इसमें आपको ये जाना है adda247 लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म पे। जब आप इस पे जाओगे लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म पे तो इस पे आप क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद बेटा ये पूरा साइट आपके पास ओपन होगा और साइट के ओपन होने के बाद आपको ऑल कोर्सेज यहाँ पर दिखेगा, जिसमें आप जाओगे एग्रीकल्चर पे, ठीक है। एग्रीकल्चर पे जब आप जाओगे बेटा तो इसमें आपको जाना है आईबीपीएस एसओ का ये बैच है, ठीक है, आईबीपीएस एसओ के बैच में इनरोल कर सकते हो। और आईबीपीएस एसओ के जो बैचेस हैं बेसिकली, तो इसमें आपको जो हिंदी वाले बच्चे हैं उनको कंप्लीट हिंदी में भी ये बैच अवेलेबल हो जाएगा। इसके अलावा आपको इंग्लिश और हिंदी वाला, इंग्लिश वाला बैच, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं हमारे जो इंग्लिश वाले हैं और बहुत सारे बच्चे हिंदी वाले भी हैं, तो बेटा कंप्लीट हिंदी वाला ये बैच है, ठीक है, ऑरेंज कलर वाला, और ये इंग्लिश वाला बैच है, ठीक है। तो किसी भी बैच में आप लोग इनरोल कर सकते हो, ये बैचेस बहुत जल्दी स्टार्ट भी हो रहे हैं, ठीक है। तो ये हिंदी माध्यम वाला बैच है बेटा, जो प्योर हिंदी के स्टूडेंट्स के लिए है। आप लोग बाई नाउ पे जाके यहाँ पर कूपन कोड अप्लाई कर सकते हो वाई फोर फोर सेवन ए, और इसमें आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा सेवेंटी सेवन परसेंट, तो आप इसमें इनरोल कर सकते हो। या फिर अगर आपको इंग्लिश वाला बैच चाहिए तो आप इंग्लिश वाले बैच में इनरोल कर सकते हो। बाकी बेटा अगर आप लोग बहुत सारे एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हो तो agriculture Mahapack is the best. Agriculture Mahapack आपके लिए बेस्ट है क्योंकि इसमें आपको मल्टीपल एग्जाम्स मिलते हैं, और सिर्फ मल्टीपल एग्जाम्स नहीं, इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेंगी, ई बुक्स भी मिलेंगी और बहुत सारी ऑनलाइन क्लासेस भी मिलेंगी। तो बेटा एग्रीकल्चर के बच्चे जहाँ जहाँ एलिजिबल होते हैं वो सारे एग्जाम्स आपको इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। तो बेटा म-, जो जितने ब-, अ, आईबीपीएस एसओ हो गया, आरआरबी एसओ, इसके अलावा नाबार्ड हो गया, एफएसएसएआई हो गया, एग्री, अ, ये आपका एफसीआई हो गया, एफसीआई के भी क्योंकि फॉर्म आते हैं, ठीक है। और इसके अलावा आईबीपीएस SO हो गया, यूपी ट्रिपल एस सी, BAO, तो ये सारे बैचेस आपको स्टेट फूड सेफ्टी ऑफिसर, ये सारे बैचेस आपको इसी में मिल जाएंगे, ठीक है बेटा। और इसके अलावा आपकी तीन महीने, छः महीने और बारह महीने की इसमें गारंटी होती है, मतलब वारंटी भी, वो वारंटी पीरियड बोल रही हूँ मैं, सॉरी, वैलिडिटी होती है कि अगर आप इनरोल करते हो तीन महीने, छः महीने या बारह महीने के लिए तो उसके अकॉर्डिंग आपको बैच मिलता है, ठीक है। अगर आप सिक्स मंथ के लिए करोगे तो प्राइस कम हो जाएगा, ट्वेल्व मंथ के लिए प्राइस ज़्यादा रहेगा, ठीक है। तो बारह महीने के लिए अगर आप लेते हो तो बाई नाउ पे जाओगे और यहाँ पर कूपन कोड यूज़ करना है आपको वाई चार सौ सैंतालीस ए, और इसमें आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा सात हज़ार तीन सौ उनपचास रुपये में आपको ये पूरा बैच मिल जाएगा। और जो बच्चे बुक्स इनरोल करना चाहते हैं बेटा, तो बुक्स और टेस्ट सीरीज के लिए आप एक काम कर सकते हो सिंपली, ये है test pack, prime test pack, तो इस पे अभी बहुत ज़्यादा ऑफ है, ये भी मैं आपको दिखा देती हूँ बेटा। प्राइम टेस्ट पैक में आपको क्या क्या मिलेगा, एक तो आपको इतने सारे एग्जाम्स मिलेंगे, OPSC, NABARD, state agri, CUET, IBPS SO, IFFCO, ये FCI, सारे एग्जाम्स की टेस्ट सीरीज मिलेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बेटा, ये देखिए, ये देखिए सारी इनकी फुल लेंथ टेस्ट है, प्रैक्टिस सेट है, ये सारे exam IBPS SO, Bihar BO, D triple S B, Punjab, BSFC, CUET, इतने सारे एग्जाम की फुल लेंथ और फुल लेंथ टेस्ट और इसके अलावा आपको डेली प्रैक्टिस सेट भी इसमें मिलेंगे, ठीक है। तो बेटा इन इसमें आप इनरोल कर सकते हो, बाय नाउ पे जाओगे और इसमें आप कोड यूज़ करोगे Y four four seven S, S code लगाना है आपको, छः सौ पचासी रुपये में ये पूरा बैच, मतलब पूरी टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी इतने सारे एग्जाम्स की, ठीक है। तो ये है बेटा टेस्ट सीरीज। और जो बच्चे बुक्स वाले हैं तो बुक्स वाले बच्चे देख लो, बुक्स भी आपको अवेलेबल हो जाएंगी। एक मिनट, IBPS SO में चलते हैं हम ना, IBPS SO में मिलेंगी आपको बुक्स। ये रही बेटा इसमें नीचे, एक मिनट, ये रही इसमें बुक्स, ठीक है। तो ये एग्रीकल्चर बस्टर है और ये है आपका ACE agriculture volume one and volume two. तो इसमें भी अगर आपको इनरोल करना है बेटा तो आपको Y four four seven S code लगाना है, ठीक है। तो बेटा आप इन बैचेस में इनरोल कर सकते हो। तो किसी भी बैच में इनरोल करना है अगर आपको तो Y four four seven A, और अगर आपको किसी भी बुक के लिए इनरोल करना है तो Y four four seven S, ठीक है। तो बेसिकली ये आपके बैचेस हो जाएंगे बेटा जिनमें आप इनरोल कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद आप क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है बेटा। तो चलिए मिलेंगे आपसे अगली क्लासेस में। अभी नेक्स्ट क्लास का टाइम हो गया है। तो bihar वाले जो बच्चे हैं बेटा, पेड वाले, आप लोग की आज क्लास है, क्योंकि लास्ट वीक आप लोग, ये लास्ट आई थिंक वेडनेसडे आप लोगों की क्लास नहीं हुई थी, तो सारी क्लासेस शेड्यूल हुई थी, तो आज आप लोगों की क्लास है और यूपी वाले बच्चों की भी क्लास है, ओके। तो bye guys, thank you, have a nice day.